हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ कक्षा बारह का विषय Political Science, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान की जो आपकी बुक है खंड ए, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं, उसकी इकाई एक प्रमुख अवधारणाएं का अध्याय तीन धर्म, जिसका नाम क्या है? धर्म। बच्चों इस चैप्टर के धर्म जो चैप्टर है, अध्याय है आपका, इसके कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं और इसके कुछ जो टॉपिक जो बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा चैप्टर धर्म। भारतीय संस्कृति में धर्म की संकल्पना, यानी कि जो भारतीय संस्कृति है उसमें धर्म की संकल्पना। संस्कृत के धर्मशास्त्र में उल्लेखित है कि, यानी कि संस्कृत के धर्मशास्त्र में उल्लेखित है, ये इसकी उल्लेख, उल, इसकी उल्लेखना की गई है कि यतो अभुद्य निः श्रेयस सिद्धि स धर्म है, कि धर्म भारतीय संस्कृति और दर्शन की प्रमुख संकल्पना है। विभिन्न मत मतांतरों के आधार पर धर्म की विभिन्न परिभाषाएं एवं धर्म के विभिन्न अर्थ प्रस्तुत किए गए हैं, यानी कि अलग-अलग धर्मों में धर्म की अलग-अलग परिभाषाएं दी गई है या अलग-अलग रूप में धर्म को व्यक्त किया गया है, अलग-अलग अर्थों में इसे व्यक्त किया गया है। लेकिन धर्म की सटीक व्याख्या और अर्थ सनातन ग्रंथों में उल्लेखित मिलता है, यानी कि इसकी जो सबसे अच्छी या सटीक या सही व्याख्या है वो कहाँ मिलती है? सनातन ग्रंथों में मिलती है। संस्कृत में धर्म शब्द धारणात् से बना है, जिसमें ध्र धातु है जिसका आशय की धारण करना। धर्म शब्द का पश्चिम पश्चिमी भाषाओं में कोई तुल्य शब्द पाना बहुत कठिन है, यानी कि उसके पश्चिमी भाषाओं में उसकी तुलना में कोई शब्द पाना बहुत कठिन है। भारतीय संकल्पना में धर्म केवल लौकिक धर्म नहीं है। भारतीय संदर्भ में धर्म के विभिन्न अर्थ है, जिसमें मुख्य है कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सदाचार, सदाचरण, सद्गुण आदि। यानी कि क्या है? कर्तव्य, अहिंसा, न्याय और सदाचार, यानी कि अच्छे आचरण और सद्गुण यानी अच्छे गुण आदि। धर्म की पाश्चात्य धारणा भारतीय धारणा से बिल्कुल भिन्न है, यानी कि जो पुरानी धारणा है वो भारतीय धारणा से बिल्कुल भिन्न है। धर्म के बारे में सामान्य रूप से कहा जाता है कि यह जीवन का जीवन जीने का रास्ता बताता है। सभी धर्मों में इसी बात को लेकर अलग-अलग व्याख्या की गई है। धर्म केवल नियम कानूनों में बंधना नहीं है, बल्कि धर्म एक इंसानियत का भाव बनाए रखने में मदद करता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि धर्म अगर संविधान में लिख दिए गए तो किसी से भेदभाव नहीं करना या ऐसा कुछ नहीं करना, किसी के साथ गलत नहीं करना, बल्कि इंसानियत या अपने अपने मानसिक स्थिति, अपनी जो इंसानियत के भाव भी बनाए रखना, यानी कि लोगों के साथ अलग नहीं करना। उनके साथ जैसे कई बार होता है कि अलग-अलग धर्म के लोग, अलग-अलग जात के लोग क्या करते हैं, वो एक दूसरे के साथ बैठ कर खाना नहीं करने, तो उन्हें भी उन्हें छोड़ना है, इंसानियत बनाए रखना है, इंसानियत के भाव बनाए रखना है। आज के परिप्रेक्ष्य में यह आवश्यक है कि मानवता के धर्म को सबसे श्रेष्ठ धर्म समझा जाए। ऐसा करने से बाकी कुछ आसान हो जाएगा। धर्म के प्रारंभिक बुनियादी परिवार में तथ्यों को दिए जाने वाले संस्कारों से होती है। यानी कि क्या होता है बच्चों की, अगर सभी भूल जाए कि हमारा क्या धर्म है, क्या जात है, तो उसे दूसरी, कोई भी इंसान उसे दूसरी धर्म या जात का दिखेगा ही नहीं, और क्या होगा, इंसानियत के भाव पैदा होंगे या फिर अच्छा व्यवहार या अच्छा आचरण आचरण को बढ़ावा मिलेगा। एक सतह विप्रा बहुधा वदंती। ऋग्वेद में कहा गया है कि अद्वितीय ब्रह्मा या सत्य एक है, केवल बुद्धिजीवियों ने इसे समय समय पर अलग अलग नामों से बताया है। ऋग्वेद में ब्रह्मा को इंद्र, अग्नि, मित्र, करुण, यम और मतारिश्वान आदि नाम से संबोधित किया गया है। वस्तुतः ईश्वर एक है जो अपने स्वरूप को अनेक रूपों में प्रस्तुत कर सृष्टि की रचना करते हैं। यानी कि भगवान सबका एक है, भगवान एक है। अब इसे अलग अलग नामों से लोग जानते हैं, जैसे कि मुसलमानों में अल्लाह नाम से जानते हैं, ईसाइयों में आ, मतलब क्रिश्चियन लोगों में ईसाइयों के नाम से जानते हैं, यीशु मसीह के नाम से जानते हैं, हिंदू में अलग अलग नामों से इसे जाना जाता है। तो भगवान सभी का एक है, बस इसके रूप अनेक है। प्रसिद्ध भारतीय दार्शनिक याज्ञवल्क्य ने धर्म के लक्षण बताए हैं। वेद प्राचीन भारत के पवित्र साहित्य हैं जो हिंदू के प्राचीनतम और आधारभूत ग्रंथ भी है। अब हम देखेंगे मतलब वेद क्या है, तो वेद क्या है, प्राचीन भारत के पवित्र साहित्य हैं जो हिंदुओं के आधार धर्म ग्रंथ भी है, यानी कि हिंदू हिंदू धर्म के आधारभूत धर्म ग्रंथ भी है। वेद विश्व के सबसे प्राचीन साहित्य भी है। भारतीय संस्कृत में वेद सनातन वर्णाश्रम धर्म के मूल मूल और सबसे प्राचीन ग्रंथ है। और वेद जो वेद है वो चार प्रकार के होते हैं। पहला है ऋग्वेद, दूसरा है सामवेद, तीसरा है यजुर्वेद और चौथा है अथर्ववेद। अहिंसा सत्यमस्तेय शौचमिंद्रिय निग्रह दान दमो दया शांति सर्वेशा धर्म साधनम। अहिंसा सत्य चोरी न करना, अस्तेय सोच यानी स्वच्छता, इंद्रिय निग्रह यानी इंद्रियों को वश में रखना, अपने अपने जो अपनी जो इच्छाएं हैं, जो इंद्रियां हैं उनको वश में रखना, दान यानी दान, संयम, दम, दया एवं शांति। मनुस्मृति में धर्म के दस निम्नलिखित लक्षण बताए गए हैं। मनुस्मृति में धर्म के दस निम्नलिखित लक्षण बताए गए हैं। धृति समा दमायस्तेय शौचमिंद्रिय निग्रह दुर्विद्या सत्र सत्यम क्रोधो दशक धर्म लक्षणम। यानी कि धैर्य, क्षमता, संचय व चोरी न करना, शौच, स्वच्छता, इंद्रियों को वश में रखना, बुद्धि, विद्या, सत्य और क्रोध न करना, ये धर्म के दस लक्षण हैं। इस प्रकार सभी शाश्वत मूल्य न केवल भारत में उत्पन्न धर्मों में ही परिलक्षित होते हैं, अपितु विश्व के अन्य धर्मों में ही आधारभूत जीवन मूल्यों के रूप में स्वीकार्य है। इस्लाम, ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म में व्यक्तिपरक नैतिकता पर विशेष बल दिया गया है, जो एक व्यक्ति के दूसरे व्यक्ति के साथ व्यवहार को संयमित करता है।
धर्म की ईसाई संकल्पना। अब हम देखेंगे कि धर्म की ईसाई संकल्पना क्या है। ईसाई धर्म एकेश्वरवाद वादी धर्म है, यानी कि इसमें एक ही ईश्वर को माना जाता है और एक ही ईश्वर के मानने को बढ़ावा दिया जाता है, जिसकी उत्पत्ति आज से दो हजार, 2018 वर्ष पूर्व ईसा मसीह ने की थी। ईसाइयों ने बहुत से समुदाय हैं, मसलन कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, आर्थोडॉक्स, मारोनी, एवेंजिलक आदि। यह धर्म विश्व की जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक अनुयायियों वाला धर्म है, यानी कि जो ईसाई धर्म है वो विश्व की जनसंख्या की दृष्टि से सबसे सबसे, सबसे ज़्यादा अनुयायियों वाला धर्म है, यानी कि इस धर्म के लोग बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं यहाँ है विश्व में। इसके सिद्धांत मूलतः अहिंसा पर बल देते हैं। पश्चिमी ईसाई राजनीतिक विचारधारा में धर्म और राजनीति दोनों की समानता समानांतर सत्ता को स्वीकार किया है। इस्लाम धर्म में संकल्पना, यानी कि जो मुस्लिम लोग हैं वो उनका जो इस्लाम धर्म है उनमें धर्म की संकल्पना किस प्रकार की है। इस्लाम दुनिया के नवीनतम धर्मों से एक है। इस्लाम धर्म का प्रादुर्भाव 622 ईस्वी में मोहम्मद पैगंबर ने किया। आज दुनिया की लगभग 1.5 अरब आबादी इस्लाम के अनुयायियों की है। दुनिया की कुल आबादी का पांचवा भाग मुस्लिम है। भौगोलिक दृष्टि से विश्व के केंद्रीय भूभाग पर इस्लाम का आधिपत्य है, यानी कि स्वामित्व है। इस्लाम पूर्व से पश्चिम तक एक जाल की तरह फैला हुआ है। मोरक्को से मिंडानाओ तक प्रसारित इस्लाम में इस्लाम में उत्तर के उपभोक्ता देशों से लेकर दक्षिण के वंचित देश शामिल है। यह अमेरिका, यूरोप और रूस को जोड़ने वाले महत्वपूर्ण सामरिक चौराहे पर स्थित है। वहीं दूसरी तरफ अश्वेत अफ्रीका, भारत और चीन तक इस्लाम का बोलबाला है, यानी कि इन देशों में भी इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग मिलते हैं या इनके अनुयायी पाए जाते हैं। इस्लाम किसी भी एक राष्ट्रीय संस्कृति और राष्ट्रीय सीमा की परिधि में बंधा हुआ धर्म नहीं है, यानी कि ये किसी एक राष्ट्र तक सीमित नहीं है, एक देश तक सीमित नहीं है, बहुत सारे देशों में है, बल्कि यह सार्वभौमिक शक्ति के रूप में पूरी दुनिया में फैला हुआ है, यानी कि बहुत सारे देशों में बहुत ज़्यादा संख्या में उपस्थित है। इस्लाम धर्म के आध्यात्मिक और लौकिक, अलौकिक और व्यवहारिक, धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष में भेद नहीं करता है। यानी इस्लाम धर्म के जो लौकिक, अलौकिक और जो व्यवहारिक धार्मिक धर्म है वो धर्मनिरपेक्ष में विभेद नहीं करते। जहाँ पश्चिमी ईसाई राजनीतिक विचारों में धर्म और राजनीति दोनों की समांतर समांतर सत्ता को, शासन को स्वीकार किया गया है, उन्होंने जिस प्रकार उसको स्वीकार किया है, बल्कि वही इस्लाम धर्म और राजनीति के मध्य कोई विभेद या फिर कोई भेद या कोई भेदभाव नहीं करता, बल्कि दोनों को एक दूसरे से गुथा हुआ मानते हैं। इस्लाम राज्य व शासन शक्ति व सत्ता नियम वफादारी में व्यापक विविधता को स्वीकार करता है। यह एकता के सिद्धांत पर आधारित है। हालांकि इस्लाम में ऐसी राजनीतिक सोच की कार्य योजना को तैयार करना अभी संभव नहीं हो सका है जो इसके विभिन्न सांस्कृतिक प्रस्तरों के ऊपर खड़ा हो। पश्चिमी के विपरीत इस्लाम धर्म को राज्य के संबंधित क्षेत्र एक दूसरे से आच्छादित है।
निष्कर्ष, तो बच्चों हमारा जो जो हमने पाठ पढ़ा है धर्म, उससे क्या निष्कर्ष निकला है या क्या निष्कर्ष निकलता है? धर्म एक विश्वास, एक आस्था है, यानी कि धर्म एक विश्वास है, एक आस्था है। भारतीय संस्कृति से इसका प्रगाढ़ संबंध है और भारतीय जो संस्कृति है उससे इसका बहुत ही मजबूत प्रगाढ़ संबंध है। भारतीय संस्कृति में सांस्कृतिक और सामाजिक गतिविधियों का मूल आधार ही धर्म है, यानी कि भारत में जो संस्कृति है, जो सांस्कृतिक और सामाजिक गतिविधियां है, वह मूल आधार क्या है? जो सांस्कृतिक गतिविधियां होती है वो क्या है? धर्म का ही उसका मूल आधार, यानी इसका मूल जो आधार है वो क्या रहा है? धर्म ही रहा है। प्राचीन काल से भारत के ऋषियों में अज्ञात शक्ति को जानने की जिज्ञासा रही है। मतलब भारत में जो प्राचीन और प्राचीन समय के जो ऋषि लोग हुए हैं उनमें अज्ञात शक्ति को यानी अनजान शक्ति को जानने की जिज्ञासा रही है। मतलब वो उत्सुक रहते थे कि किसी जो अनजान शक्ति उसको जानने के लिए। और धर्म के प्रति आस्था में अनुशासन की प्रक्रिया रही है। धर्म मानव को चिंतन, व्यवहार और कर्म को उचित और अनुचित भेद कराने में सफल रहा है। और धर्म ने क्या किया है? चिंतन, व्यवहार और कर्म को उचित और अनुचित का भेद यानी कि उसमें भेद करने में कराने में सफल रहा है, यानी कामयाब हुआ है। संसार के प्रत्येक भाग में भगवान की संकल्प भगवान की कल्पना किसी न किसी रूप में अवश्य की गई है तथा धर्म के बदले स्वरूप को भी देखा गया है। यानी कि क्या है बच्चों, संसार के यानी पूरे विश्व में प्रत्येक भाग में भगवान की जो इसकी कल्पना अलग अलग की गई है, सब अलग अलग रूपों में की गई है, लेकिन की जरूर गई है, उसे अलग अलग रूपों में माना जाता है, पूजा जाता है, लेकिन सभी धर्मों में भगवान को पूजा तो जाता है। जैसे कि हिंदुओं में भगवान के रूप में, मुसलमानों में अल्लाह के रूप में, ईसाइयों में यीशु मसीह के रूप में, मतलब कि सभी धर्मों में से पूजा जा रहा है या भगवान को माना जाता है और इसके बदलते स्वरूपों को भी देखा गया है। आज भौतिकवादी युग में धर्म व्यक्ति का व्यक्तिगत एवं ऐच्छिक अंश ही रह गया है। और आज के युग में क्या है, धर्म व्यक्ति का व्यक्तिगत एवं ऐच्छिक अंश ही रह गया है। आधुनिक काल में वैज्ञानिक आविष्कारों और उत्पन्न होने वाले प्रभावों के कारण सामाजिक सामाजिक जीवन द्रुत गति से परिवर्तन हो परिवर्तित हो रहा है। भारतीय जनमानस पाश्चात्य संस्कृति, साहित्य एवं दर्शन में परिचित हुए तथा उनसे प्रभावित हुए, जिसके फलस्वरूप हमारे देश की सामाजिक तथा सांस्कृतिक मान्यताओं में भी परिवर्तन आया है। वैज्ञानिकों की उपलब्धियों ने भारत उपलब्धियों ने मानव का दृष्टिकोण परिवर्तित कर दिया है और विज्ञान ने धार्मिक अंधविश्वासों, रूढ़ियों और आडंबरों का विरोध कर वास्तविक वास्तविकता से वास्तविकता से यानी कि रियलिटी से परिचित करा दिया है। बीसवीं शताब्दी के अंत में पूरे विश्व में धर्म धर्म का राजनीति में प्रयोग में धर्मा धर्मांधता में बढ़ोतरी हुई और कट्टरपन ने आतंकवाद जैसे दुष्प्रवृत्तियों को जन्म दिया। भारतीय धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की नींव धार, धार्मिक सहिष्णुता, धार्मिक सद्भाव, नैतिकता पर आधारित है और हिंसा के लिए यहाँ कोई स्वीकार्यता नहीं है। यानी कि क्या हुआ है कि धर्म को लेके जो धर्मों को लेके अलग अलग धर्मों को लेके जो आडंबना है, जो उनकी शंकाएं थी या उनको लेके कोई इस प्रकार की भावनाएं थी जिससे एक दूसरे में वो विभेद करते थे, उनको वैज्ञानिकों ने, कई वैज्ञानिकों ने दूर किया है। और जो भारत जो भारत जो देश है ना, उसकी नींव किस पे रखी गई है? सहिष्णुता और धार्मिक धार्मिक सद्भाव एवं नैतिकता के आधार पर है। और यहाँ यहाँ पे हिंसा के लिए यानी कि खून खराबे के लिए यहाँ कोई स्वीकार्यता नहीं है। तो बच्चों, हमने पाठ पढ़ा, अध्याय कौन सा? प्रमुख अवधारणा इकाई वन का अध्याय कौन सा पढ़ा है हमने? तीन, जिसका नाम है धर्म। बच्चों, ये हमारा पाठ हम अब, अब कंप्लीट हो चुका है। अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए।